प्रकार से क्वालिटी प्रोडक्ट से आपके सामने लाता है आज CPVC पाइप की और फिटिंग की बात करेंगे हम आज CPVC पाइप और फिटिंग की क्वालिटी एक्चली उसका जो काम है गरम पानी को फ्लो करने का तो आज हम गरम पानी इस पाइप के अंदर नहीं बहाते हुए हम गरम पानी में पाइप और फिटिंग को उकाल कर देखेंगे कि एक्चल में इसमें कोई डेमेज आता है या नहीं आता है तो दोस्तो ये वेरी टब पाइप का फिटिंग और पाइप दोनों हैं ब्रास का एलिमेंट भी है हमारे पास में ब्रास फिटिंग भी है साधी फिटिंग भी है और वेरी टब पाइप के पौन इंची के पाइप है ये HDR 11 और HDR 13.5 दोस्तों पानी उकल रहा है और उकल जाने देते हम दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं पानी अच्छी तरीके से उकलने लग गया है अब इस पानी में ये पाई दोस्तों सारी चीजे में इसमें डाल दी है अब देखते हैं कि क्या फर्क पड़ता है अब इसको हम प्रापरली उकाल रहे हैं और उकलने के बाद में इन पर क्या इफेक्ट इस हिटप का होता है क्या है दोस्ता आप लोग देख रहे हैं किस तरीके से पानी अपने फूल टेंपरेचर को ले चुका है कर दोस्ता आप है बाहे लोगा लोगा लोगाइब लोग। 152 पर नब पुड़ाब साड़के जगार जड़ी कि पुड़के जड़ादों लेद समझ बड़ादों लेघ पर दो साफ़ ऊड़ादों पर लेदेधा को पर शयक्तरी पालद़ी मेंगगते नहिता है, जा उय पर आफिस दू़ादों रचाम, जैं आपजे औरे परे दो, दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं दोनों ही पाइप की इस ट्रेंज पर कोई असर नहीं हुआ यस प्राव कर लिया फितर्माथ पानी बलना है और पूरा उकल गया देखो न दोनों को कुछ नहीं हुआ कि पिटिंग भी निकालना है और केस निकालेंगे हैं चन्नी से अपर यह गंदा हो जाए हुआ कि बहुत ज्यादा घरम पानी है लेकिन देखो इसको भी कोई असर नहीं है यह देखिए किसी पर भी किसी भी प्रकार का कोई भी असर नहीं ना कोई फपोला ना कुछ कहीं से फूला कुछ भी नहीं स्ट्रेंथ वही के वही वह देखिए कुछ भी नहीं हुआ कि पाइप भी एजटी तो दोस्तों आज हमने देखा किस तरीके से वेरी टप जो है वह क्वालिटी प्रोडक्स आप लोगों के बीच में हमेशा से पेश करता आया है अगली बार के वीडियो में हम अगली कुछ टेस्टिंग देखेंगे थैंक्यू अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए थैंक्यू वेरी मच्छ